हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Micromax I N Note two Android mobile phone में आप swipe finger for notification setting को आप इनेबल कैसे कर सकते हैं और इस सेटिंग को इनेबल करने के बाद आप कैसे इसका यूज़ कर पाएंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने जा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो आपको यहाँ पे नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको सिस्टम का ये ऑप्शन मिल जाएगा। सिस्टम पे आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सिस्टम के इस पेज में जेस्चर का ऑप्शन मिल जाएगा, जेस्चर पे आपको सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आप देख पाएंगे swipe fingerprint for notification, ये ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो ये ऑप्शन जो है ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे swipe fingerprint for notification setting के सामने जो है एक बटन दिया हुआ है, इसे आपको सेलेक्ट करना है। अब ये सेटिंग जो है इनेबल हो चुकी है, ठीक है। अब ये सेटिंग इनेबल होने के बाद काम कैसे करती है मैं आपको बताता हूँ। आपके मोबाइल फ़ोन के बैक साइड पे मोबाइल का सेंसर होता है, ठीक है, fingerprint सेंसर होता है। उस पर आपको जो है ऊपर की नीचे की ऊपर से नीचे की तरफ जल्दी से स्लाइड करना है, ठीक है। इस तरीके से स्लाइड करेंगे तो आपका जो notification पैनल है वो आपका ओपन हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं मेरा notification पैनल ओपन हो चुका है, ठीक है। तो ये सेटिंग इनेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है। अब आप इसी तरीके से fingerprint सेंसर पे अपने मोबाइल पे नीचे की साइड से ऊपर की साइड में उंगली को करेंगे, सरकाएंगे तो आपका ये notification पैनल जो है ऊपर की साइड में चला जाएगा इस तरीके से, ठीक है। आप नीचे करेंगे उंगली को सेंसर पे तो ये नीचे आ जाएगा, ऊपर करेंगे तो ऊपर हो जाएगा, ठीक है। जल्दी से करना है आपको, धीरे धीरे नहीं करना, जल्दी से करना है आपको। उंगली को उंगली को जो swipe swipe करना है वो जल्दी से करना है आपको, ठीक है, धीरे से नहीं करना है। अब ये आपके मोबाइल फ़ोन में ये सेटिंग ढूंढने का मैं आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता देता हूँ। आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सबसे पहले तो सेटिंग पेज ओपन कर लेना है और सबसे ऊपर आप देख रहे होंगे सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर आपको जो है आ, नाम लिख देना है, ये वाला swipe swipe fingerprint for notification, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पूरा नाम लिखना है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे swipe fingerprint for notification का ये नीचे की साइड में ऑप्शन आ गया, आपके सामने भी ये आ जाएगा। इसे आप सिलेक्ट कर लेंगे तो आपका फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग तक आपके मोबाइल फ़ोन में लेकर आ जाएगा। जैसे कि ये मेरा फ़ोन जो है मुझे डायरेक्टली इस सेटिंग तक लेकर आ गया, ठीक है। तो ये सर्च करने का मैंने आपको इस सेटिंग को सर्च करने का आपके मोबाइल फ़ोन में एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया है। आप चाहे तो इस सेटिंग को इनेबल भी कर सकते हैं और इसे यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप इसे डिसेबल भी कर सकते हैं इस तरीके से।